कुछ दिनों पहले मैंने एक Anime देखना शुरू करा था, जिसका नाम था Failure Frame. ये जो Anime है, वो भी एक isekai फैंटेसी Anime है। इसके अंदर जो अपना मेन कैरेक्टर रहता है, वो दूसरी दुनिया के अंदर टेलीपोर्ट हो जाता है और वहाँ पर टेलीपोर्ट होने के बाद में अपना एमसी जो है, वो काफी ज्यादा ओपी बन जाता है। तो इस वाले Anime की शुरुआत होती है और अपना जो एमसी रहता है, वो एक स्कूल ट्रिप के ऊपर जा रहा होता है, लेकिन आधे रास्ते के अंदर ही उसकी पूरी की पूरी स्कूल बस जो है, वो दूसरी दुनिया के अंदर टेलीपोर्ट हो जाती है। जहाँ पर जाने के बाद में उसको पता चलता है कि उस वाले स्कूल बस के अंदर जितने सारे लोग थे, उन सभी को एक गॉडेस ने इस वाले वर्ल्ड के अंदर समन कराया है। और सभी को समन करने के बाद में सबसे पहले वो जो गॉडेस रहती है, वो सारे के सारे लोगों की लेवल्स को चेक करती है। लाइक वो चेक करती है कि टेलीपोर्ट होने के बाद में किसके पास में कौन सी वाली स्किल्स आई है और कौन बंदा यहाँ पर सबसे ज्यादा स्ट्रांग है और कौन यहाँ पर सबसे ज्यादा वीक है। जहाँ पर ज्यादातर लोग एस रैंक और ए रैंक के होते हैं, लेकिन अपना जो एमसी रहता है वो सबसे ज्यादा लोवेस्ट ई रैंक का रहता है। जहाँ पर इसी वजह से गॉडेस और सारे के सारे लोग जो है वो अपने एमसी का मजाक उड़ाते हैं। यहाँ पर अपने एमसी ने चाहा भी नहीं था कि वो दूसरी दुनिया के अंदर टेलीपोर्ट हो, फिर भी गॉडेस उसको टेलीपोर्ट करा देती है और वहाँ पर उसकी रैंक सबसे ज्यादा लो आती है, इसलिए सारे के सारे लोग उसका मजाक उड़ाने लग जाते हैं। जहाँ पर उसके लोवेस्ट रैंक की वजह से गॉडेस उसको डीमंस और मॉन्स्टर से भरे हुए डंजन के अंदर टेलीपोर्ट करा देती है और ये जो डंजन रहता है इसके अंदर कोई भी लो लेवल का इंसान सर्वाइव नहीं कर सकता है। इसलिए यहाँ पर एक टाइप से अपने एमसी से पीछा छुड़ाने के लिए गॉडेस उसको इस वाले डंजन के अंदर टेलीपोर्ट करा देती है और वो वहाँ पर बोलती है कि अगर तुमने इस वाले डंजन को सर्वाइव कर लिया तो शायद से मैं तुमको अपने अंडर काम करने का मौका दूंगी। यहाँ पर इतना बेइज्जत होने के बाद में अपना एमसी सोचता है कि अगर वो डंजन को सर्वाइव कर लेता है तो जिन जिन लोगों ने यहाँ पर उसका मजाक उड़ाया है वो उन सभी से रिवेंज लेगा। यहाँ पर एक टाइप से अपना एमसी एक एंटी हीरो है जिसको खुद के अलावा किसी से लेना देना नहीं है और अभी उसके लाइफ का एक ही मोटिवेशन है कि उसको कैसे भी करके लेवल अप करना है और एंड में जाके गॉडेस को मार के अपने रिवेंज को पूरा करना है। तो क्या अभी अपना एमसी आगे चलकर अपने बदले को पूरा कर पाता है, यही आपको इस वाले Anime के अंदर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इस वाले Anime को देखने के बाद में इसके बारे में मुझे एक अच्छी चीज लगी है और एक बुरी चीज भी लगी है। तो सबसे पहले इसकी एक अच्छी चीज है जो कि है इसकी स्टोरी। Anime के स्टार्टिंग में तो आपको लगेगा कि इसकी जो स्टोरी है वो एक टाइप से पूरी की पूरी कॉपी करी गई है, लेकिन जैसे ही आप इस वाले Anime के दो तीन एपिसोड देख लेते हो तो आपको इसकी स्टोरी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगने लग जाती है। तो स्टोरी के मामले में तो ये वाला Anime काफी ज्यादा बढ़िया है। लाइक ज्यादातर isekai anime की स्टोरी तो सेम ही रहती है। इस वाले Anime की एक चीज मुझे बुरी लगी है जो कि है इसका सीजीआई। माना कि Anime के अंदर पैसे बचाने के लिए इन लोग ने सीजीआई का यूज करा है, लेकिन यहाँ पर स्टोरी कितनी भी ज्यादा अच्छी क्यों ना हो, लेकिन वो जो सीजीआई है वो आपको एक टाइप से नेगेटिव इंप्रेशन देता ही देता है। लाइक आपको किसी किसी जगह पे काफी तगड़े वाले एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन एंड में आके सीजीआई सारी चीजों का मजाक खराब कर देता है। तो अगर आप सीजीआई को इग्नोर कर देते हो तो ये वाला Anime आपको काफी ज्यादा पसंद आ सकता है। तो इसको देखते टाइम दिमाग में ये रखे रखना कि भाई पैसे बचाने के लिए इन लोग ने यहाँ पर सीजीआई का यूज़ करा है।